अष्टमः पाठः संस्कृत पीयूषम् कक्षा तीन, मम परिवारः। पाठ का नाम है हमारा मेरा परिवार। अहम सानिया, मैं सानिया हूँ। अहम तृतीया कक्षायां पठामि, मैं तीसरी कक्षा में पढ़ती हूँ, यानी कक्षा तीन की छात्रा हूँ या कक्षा तीन में पढ़ती हूँ। एषा मम माता अस्ति, यह मेरी माँ है। सा शिक्षिका अस्ति, वह शिक्षिका है। इसके बाद एषा मम पिता अस्ति, ये मेरे पिता हैं। सा कृषकः अस्ति, और वह किसान हैं। एषा मम पितामह अस्ति, यह मेरे दादाजी हैं। सा समाचार पत्रम पठति, वह समाचार पत्र पढ़ते हैं। एषा मम पितामही अस्ति, यह मेरी दादी हैं। सा आपणात् शाकम आनयति, वह शाकम यानी बाजार से सब्जी लाती हैं। एषा मम भ्राता अस्ति, यह मेरा भाई है। सा कुशलम गायकः अस्ति, वह बहुत अच्छा गाना गाता है या गायक है। इसके बाद इसका अनुवाद है इसमें। शब्दों को पढ़िए। मम पितामह पितामही, मातामह मातामही, भ्राता भगिनी। ठीक है, अब अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखकर पूरा कीजिए। कहा, देखिए मम नाम, अब आप इसमें अपना नाम लिखेंगे जो भी आपका नाम है, यानी सरला। ठीक है, मम नाम सरला। ठीक है, श्री मम पिता अस्ति, तो अब अब इसमें मनोज कुमारा। अब इसमें श्रीमती, अब इसमें अपनी माता का नाम लिखना, मम माता अस्ति, तो सुकन्या, सुकन्या अस्ति। श्री, अब इसमें अपने भ्राता का नाम, इसमें अपने भ्राता भाई का नाम लिखना है, तो इसमें अपने भाई का कोई भी आप नाम लिख दीजिए जो आपके भाई का नाम हो। राजा, राजा अस्ति। अब अपनी बहन का नाम, सा कौन सी अपनी बहन का नाम है? प्रतिमा। ठीक है, श्रीमती मम, अब माँ का भी इसमें पितामही, दादी का नाम श्रीमती पितामही। अब इसमें किसी सरिता। ठीक है, अब इसमें पितामह, इसमें लिख दीजिए गोवर्धन, गोवर्धना मम पितामह अस्ति। तो ये हमारा पूरा परिवार का हो चुका है। अब सही जोड़े बनाने हैं। देखिए, भगिनी क्या होती है? बहन, ये आपकी बहन होगी। भ्राता आपका क्या होगा? भाई हो गया। और पितामही क्या होता है? दादी होती है। पितामह होता है दादा। तो हमारा ये अभ्यास कार्य पूरा होता है।